नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी का Swami Vivekanand Competition Centre Jhunjhunu की ऑनलाइन क्लास में स्वागत है। मैं महेश कुलहरी आप सभी का इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत करता हूं। और हमारे सामने जो मोटिवेशनल कोटेशन है, नया दिन है नई बात करेंगे, कल हार के सोए थे आज फिर एक नई शुरुआत करेंगे। हाँ, उन सभी के लिए जिन्होंने REET की एग्जाम दी थी और कहीं ना कहीं उनके दिमाग में हताशा छा गई थी कि हमारा सिलेक्शन होगा या नहीं होगा, या उन सभी विद्यार्थियों को जो आने वाले कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं वो सभी जो है वो अपने दिलों और दिमाग में एक नई जुनून, नई ऊर्जा वापस पैदा करे, ताकि जो है आने वाली एग्जाम जो है उन सभी को क्या दे, सफलता दे। जो पीछे जो भी घटित हो गया है उन्हें भूल जाइए और नई चीज़ की क्या करें, शुरुआत करें। और इसी जोश और जुनून के साथ हम जो है वो Current Affairs के जो प्रश्न है वो लेकर उपस्थित हैं। और आज के जो Current Affairs में जो पहला जो प्रश्न है वो ये है, जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2022 कहाँ आयोजित होगा? और हमारे सामने जो पहला ऑप्शन है वो इटली, दूसरा इंडोनेशिया, तीसरा भारत और चौथा जो है वो अमेरिका। अगर इसका सही उत्तर की बात करेंगे तो इस बार का जो है वो कहाँ पे आयोजित होगा, इंडोनेशिया में होगा। यानी 2022 में जी ट्वेंटी का जो शिखर सम्मेलन है वो कहाँ पे आयोजित होगा, इंडोनेशिया में आयोजित होगा। और आप सभी को पता है कि इंडोनेशिया अपनी राजधानी जो है वो परिवर्तित कर रहा है और कहाँ, जकार्ता से ये जो राजधानी है वो ब्रुनेई जो द्वीप है उस पर क्या की जा रही है, स्थानांतरित की जा रही है। तो 2022 में जो शिखर सम्मेलन है वो इंडोनेशिया में होगा, जबकि इससे पहला वाला जो शिखर सम्मेलन था वो कहाँ पे हुआ था, वो हुआ था 2021 में इटली में, और 2023 में जो शिखर सम्मेलन होगा वो कहाँ पे होगा, भारत में होगा। और इन्हीं तीनों को हम कहते हैं इंडोनेशिया, भारत और इटली, इनको क्या कहा जाता है, ट्राइका कहा जाता है। यानी इन तीनों को सामूहिक रूप से क्या कहा जाता है, ट्राइका के नाम से क्या किया जाता है, संबोधित किया जाता है। और अमेरिका जो है वो हाल फिलहाल में जो हम कहते हैं कोविड नाइन्टीन, और कोविड नाइन्टीन की जो वैक्सीन है वो लगातार ईजाद की जा रही है, लेकिन अमेरिका ने अभी जो है वो एक जो है वो वैक्सीन के स्थान पर जो है वो गोली ईजाद की है जो कोविड नाइन्टीन में क्या देगी, सहायता करेगी, और उसका नाम है पैक्सलोविड।
ये जो है ये अमेरिका द्वारा की गई महत्वपूर्ण खोज है कि अब जो है वो वैक्सीन के स्थान पर कोविड नाइन्टीन में ये जो टेबलेट है ये क्या की जाएगी, काम में ली जाएगी। और अमेरिका ने पहला देश है जिसने ये इजाद की है। और गोली का नाम है पेक्सोलोविड जो है वो इस टेबलेट का क्या है, नाम है। नेक्स्ट हम बात करते हैं वैक्स शब्द जिससे संबंधित है। पहला कोरोना वायरस, दूसरा अंतरिक्षयान, तीसरा वर्ड ऑफ द ईयर और चौथा चिल्ड्रन ऑफ द ईयर. और अगर हम बात करें इसका सही जो उत्तर होगा वो क्या होगा, तो ये है वर्ड ऑफ द ईयर, यानी 2021 में इसे जो है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की जो डिक्शनरी है उसमें जो है वर्ड ऑफ द ईयर जो है वो क्या मिला है, स्थान मिला है। वर्ड ऑफ द ईयर 2021 जो है वो किसे घोषित किया गया है, वो किया गया है वैक्स को दिया गया है। दूसरी हम बात करते हैं इस वर्ड के बाद में अगर हमें याद रखना है चिता, चिता जो है उसे भी स्थान मिला है और इसे बोलते हैं children of the world. Children of the world जो है वो किसे दिया गया, वैक्स को दिया गया, अर्थात चिंता को जो है वो चिल्ड्रन ऑफ द वैक्स का जो है वो खिताब प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट हम बात करते हैं खेलो इंडिया तीरंदाजी टूर्नामेंट का आयोजन कहाँ हुआ है, और हमारे सामने जो ऑप्शन है वो हैदराबाद, जम्मू कश्मीर, हरियाणा और गोवा। अगर हम बात करें इसका सही उत्तर होगा वो होगा हरियाणा। हरियाणा में स्थान है सोनीपत। सोनीपत में खेलो इंडिया जो तीरंदाजी प्रतियोगिता है उसका आयोजन किया गया था। और हम कहें इस टूर्नामेंट में जो प्रथम स्थान प्राप्त किया है वो भी किसने प्राप्त किया है, हरियाणा ने प्राप्त किया। यानी कहने का अर्थ खेलो इंडिया तीरंदाजी टूर्नामेंट में पहला स्थान जो प्राप्त किया है वो किसने किया, हरियाणा ने किया। दूसरा अगर हम बात करें कि इस बार जो है खेलो इंडिया महिला हॉकी लीग, खेलो इंडिया महिला हॉकी लीग जो है वो कहाँ पे हुआ है, अंडर 19 अंडर 21 ये कहाँ पे हुआ है? ये हुआ है दिल्ली में। यानी खेलो इंडिया महिला हॉकी लीग अंडर 21 जो है वो कहाँ पे आयोजित हुआ? तो हम कहेंगे दिल्ली में आयोजित हुआ। और तीरंदाजी टूर्नामेंट तो हम कहेंगे सोनीपत, सोनीपत कहाँ पे? हरियाणा में। और पहली जो रैंक है वो कौन से राज्य ने प्राप्त की है? वो हरियाणा ने क्या किया है? प्राप्त की है। नेक्स्ट जो प्रश्न है उस पर हम बात करते हैं। वर्ष 2021 का बैलोन डी और पुरस्कार अवार्ड किसे, किसने जीता है? और हमारे सामने ऑप्शन है Ronaldo, Lionel Messi, Alexia Putellas और रॉबर्ट लेवांडोव्स्की। तो इसका सही उत्तर जो होगा वो कौन सा होगा कि 2021 का बैलन डी और पुरस्कार जो है वो किसने जीता? और हम कहते हैं किसने जीता है? लियोन मेसी ने जीता है। किसने जीता है? Lionel Messi. और लियोन मेसी जो है वो कौन से देश से है? वो अर्जेंटीना से। यानी दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप का क्षेत्रफल की दृष्टि से दूसरा सबसे बड़ा जो देश है वो अर्जेंटीना है। और अर्जेंटीना के महान जो खिलाड़ी हैं लियोन मेसी, उन्होंने ये जो है बैलन डी और पुरस्कार जो है फुटबॉल के क्षेत्र में दिया जाता है। किस क्षेत्र में दिया जाता है? फुटबॉल के क्षेत्र में दिया जाता है, वो प्रदान किया। जबकि 2020 में ये जो पुरस्कार है ये रोनाल्डो ने क्या किया है? प्राप्त किया। और रोनाल्डो जो है वो ब्राजील टीम के खिलाड़ी हैं। अगर हम बात करें एलेक्सिया पुतेलस जो है इन्हें क्या प्राप्त हुआ है? तो एलेक्सिया पुतेलस जो है ये स्पेन के हैं। कहाँ से हैं? स्पेन से। और इन्होंने महिला, यानी ये महिला है और इन्हें जो है बैलन डी और पुरस्कार प्राप्त हुआ है। क्या पुरस्कार? बैलन डी और, बैलन डी और पुरस्कार जो है वो इन्हें प्राप्त हुआ। जबकि रॉबर्ट लेवांडोव्स्की जो है ये कहाँ पे के हैं? ये पोलैंड के हैं। और इन्हें फीफा का सर्वश्रेष्ठ, फीफा का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी का जो दर्जा है वो क्या क्या प्रदान किया गया। फीफा ऑफ द वर्ल्ड जो है वो रॉबर्ट लेवांडोव्स्की जो पोलैंड से उन्हें प्राप्त है। और महिला में एलेक्सिया पुतेलस जो स्पेन से उन्हें ये अवार्ड क्या प्राप्त है। और इस बार का बैलन डी और पुरस्कार जो है जो फुटबॉल के क्षेत्र में दिया जाता है वो लियोन मेसी को दिया गया अर्जेंटीना से। और पिछली बार जो पुरस्कार था वो रोनाल्डो को दिया गया जो कहाँ से थे? वो ब्राजील से थे। महत्वपूर्ण प्रश्न है, आने वाले कंपटीशन एग्जाम में ये जो प्रश्न है वो आपके लिए महत्वपूर्ण होगा। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं कि डब्ल्यू बी डब्ल्यू एफ पुरुष प्लेयर ऑफ द ईयर 2021 किसने जीता? आपके सामने जो पहला ऑप्शन है वो एम्पा राडुकानु, विक्टर एक्स लेंसन, स्मृति मंधाना और रोफेल या राफेल नडाल। और इसका जो सही उत्तर है वह वो है विक्टर एक्स लेसन जो है, उन्हें ये जो पुरस्कार है ये क्या किया गया, प्रदान किया गया। यानी पुरुष प्लेयर ऑफ द ईयर 2021 और कौन सा है, तो हम कहते हैं ये जो पुरस्कार है ये किसके क्षेत्र में दिया जाता है, ये पुरस्कार जो है ये बैडमिंटन के क्षेत्र में क्या किया जाता है, दिया जाता है। यानी कहने का अर्थ ये है कि बैडमिंटन के क्षेत्र में ये पुरुष प्लेयर ऑफ द ईयर 2021 BWF जो पुरस्कार है वो उन्हें क्या किया गया, प्रदान किया गया। और अगर हम कहें स्मृति मंधाना, इन्होंने पिंक बॉल से पहली शतक लगाने वाली भारतीय महिला है। यानी शतक लगाने का अर्थ ये हंड्रेड रन जो है, शतक जो है वो उन्होंने क्या किया, पूरा किया। दूसरी, इन्हें ICC ICC women of the year जो है वो पुरस्कार किसने प्राप्त किया, स्मृति मंधाना ने प्राप्त किया है। दूसरा रोफेल या राफेल नडाल जो है इन्होंने ऑस्ट्रेलिया ओपन ओपन 2022 अपने नाम किया। यानी ग्रैंड स्लैम, पहला जो ग्रैंड स्लैम है, साल का पहला ग्रैंड स्लैम ऑस्ट्रेलिया ओपन जो है वो राफेल नडाल ने क्या किया, प्राप्त किया। और दूसरा अम्मा राडुकानु, और अम्मा राडुकानु जो है वो भारतीय महिला है जिन्होंने यूएसए का जो टेनिस का जो खिताब है वो क्या किया है, प्राप्त किया है। ध्यान से सुनना, हम बात करते हैं बैडमिंटन के क्षेत्र में वर्ल्ड फेडरेशन द्वारा, बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन द्वारा पुरुष प्लेयर ऑफ द ईयर का जो पुरस्कार है वो विक्टर एक्सेलसेन को दिया गया। और हम कहते हैं Smriti Mandhana ICC women of the year award इन्होंने जीता है। राफेल नडाल जो है उन्होंने ऑस्ट्रेलिया ओपन का खिताब जीता है। अम्मा राडुकानु जो है वो प्रथम भारतीय है जो है जिन्होंने यूएसए ओपन या हम कहते हैं यूएसए ओपन खिताब जो है वो क्या किया है, जीता है। और इन्हें बीबीसी द्वारा sports person of the year, BBC द्वारा sports person of the year जो है वो क्या किया गया, घोषित किया गया। तो ये जो है ये हमारे लिए महत्वपूर्ण, चारों के चारों जो है वो आने वाले कंपटीशन एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण होगा। अगर नेक्स्ट पर्सन की बात करते हैं, रामानुजन पुरस्कार 2021 किस युवा गणितज्ञ को दिया गया? आपके सामने पहला ऑप्शन है मीना गुप्ता, दूसरा है किदाम्बी श्रीकांत, तीसरा स्वाति शर्मा और चौथा है दानिश सिद्दीकी। और अगर हम बात करें कि इसका सही जो उत्तर होगा वो कौन होगा, तो हम कहते हैं इसका सही उत्तर जो है वो किसे दिया गया है, तो मीना। देखो पहली बात तो ये कि ये जो पुरस्कार है रामानुजन पुरस्कार जो है वो किस क्षेत्र में दिया जाता है, तो हम कहते हैं गणित के क्षेत्र में ये पुरस्कार क्या किया जाता है, दिया जाता है। और 2021 का ये जो पुरस्कार है ये किसे प्रदान किया गया है, तो हम कहते हैं मीना गुप्ता को। किसे प्रदान किया गया है? मीना गुप्ता को 2021 का ये रामानुजन पुरस्कार जो है वो प्रदान किया गया। गणित के क्षेत्र में महत्वपूर्ण पुरस्कार माना जाता है। जबकि किदाम्बी श्रीकांत जो है ये विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप जो है उस विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप में इन्होंने क्या प्राप्त किया है, ये सिल्वर मेडल जीता है। और ये जीतने वाले ये भारत के पहले व्यक्ति हैं। विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप में रजत पदक जीतने वाले ये भारत की क्या है, महत्वपूर्ण है। तो इसलिए हमारे को याद रखना किदाम्बी श्रीकांत जो है वो विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप में रजत पदक प्राप्त करने वाले महत्वपूर्ण भारतीय हैं। दूसरा हम बात करते हैं स्वाति शर्मा। और स्वाति शर्मा जो है या समर्थी नहीं, स्वाति शर्मा जो है वो किससे संबंधित है, तो हम कहते हैं विश्व व्यापार संगठन जो है, विश्व व्यापार संगठन, इसकी लीगल ऑफिसर जो बनी है, लीगल पहली लीगल ऑफिसर जो है वो कौन बनी है, स्वाति शर्मा बनी। और हम बात करते हैं दानिश सिद्दीकी, और ये वो जर्नलिस्ट हैं जिन्हें हम बात करते हैं अफगानिस्तान में इन्होंने अपने शौर्य का प्रदर्शन किया और इन्होंने रिकॉर्डिंग के समय, यानी जब ये समाचार लिख रहे थे उस समय इनकी क्या कर दी गई, हत्या कर दी गई। तो इसलिए इन्हें जो है वो मुंबई प्रेस क्लब द्वारा जर्नलिस्ट ऑफ द ईयर 2020 क्या नाम दिया गया, जर्नलिस्ट ऑफ द ईयर 2020 जो है वो मुंबई प्रेस क्लब द्वारा क्या किया गया, प्रदान किया गया। यानी दानिश सिद्दीकी अफगानिस्तान में शौर्य का प्रदर्शन करते हुए समाचार प्राप्त करते हुए शहीद हो गए थे। स्वाति शर्मा विश्व व्यापार संगठन में लीगल ऑफिसर बनी है पहली, और किदाम्बी श्रीकांत विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप में रजत पदक प्राप्त किया था, और मीना गुप्ता जो है उन्हें रामानुज पुरस्कार 2021 जो है जो गणित के क्षेत्र में क्या किया जाता है, दिया जाता है, इन्होंने क्या क्या प्राप्त किया। नेक्स्ट हम प्रश्न की बात करते हैं, भारत का पहला जीआई टैग किसे प्राप्त हुआ था? तो अगर हम बात करें, स्थापना 2003 में कर दी गई थी, लेकिन पहला जो जीआई टैग था वो 2004 में दिया गया। और पहला जीआई जो टैग है वो किसको दिया गया था? तो हम कहते हैं दार्जिलिंग की चाय को। भारत का पहला जीआई टैग जो है वो दार्जिलिंग की चाय। दार्जिलिंग किस राज्य में? तो हम बोलते हैं पश्चिम बंगाल में। पश्चिम बंगाल में भारत का पहला जीआई टैग जो है वो 2004 में क्या किया गया, दिया गया था। मनोहरी गोल्ड टी ये कहाँ की है? तो आपको याद है अभी चर्चा में रही है मनोहरी गोल्ड टी, ये जो चाय है ये असम की है, असम में। और इसका जो रेट है निन्यानवे हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये जो है वो किया गया है। और इसलिए इतना ज़्यादा रेट होने के कारण ये मनोहरी गोल्ड टी जो है जो असम की है चर्चा में रही। और आप सबको पता सोजत की मेहंदी कहाँ पे है? पाली राजस्थान। इसे भी क्या दिया गया? जीआई टैग दिया गया। पाली राजस्थान जो है इससे जीआई टैग क्या हो चुका, मिल चुका। अब है वाडा कोलम, और वाडा कोलम जो है वो क्या है? चावल है। वाडा कोलम क्या है? चावल है। और सफेद प्याज, और ये दोनों कहाँ के हैं? महाराष्ट्र के। कहाँ के हैं? महाराष्ट्र के। और इन्हें हाल ही में क्या प्रदान किया? जीआई टैग प्रदान किया। देखो एक जीआई टैग जो है वो रसगुल्ले के लिए, और रसगुल्ले की जो लड़ाई थी वो उड़ीसा व पश्चिम बंगाल के मध्य थी, लेकिन जीआई जो टैग है वो किसे मिला? वो पश्चिम बंगाल को मिला। वैसे अपने राजस्थान में बीकानेर के जो रसगुल्ले हैं, बीकानेर की जो नमकीन है वो भारत भर में प्रसिद्ध है, लेकिन रसगुल्ले का जो जीआई टैग है वो किसे प्राप्त हुआ है? तो हम कहते हैं पश्चिम बंगाल को। किसे प्राप्त हुआ है? पश्चिम बंगाल, कोलकाता को। तो ये हमें बात करना, जीआई टैग भारत का प्रथम जीआई टैग जो है वो कौन किसे मिला है? तो हम कहते हैं दार्जिलिंग की चाय को मिला है। और दार्जिलिंग की चाय कहाँ पे है? पश्चिम बंगाल में। मनोरी टी वो कहाँ की है? हम कहते हैं मनोरी गोल्ड टी, ये असम की है, जिसका कीमत जो है वो निन्यानवे हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये की गई है। इसके लिए चर्चा का विषय है। और सोजत की मेहंदी पाली राजस्थान जो है वो महत्वपूर्ण रही है। अब नेक्स्ट, सबसे अधिक खुले में शौच मुक्त ओडीएफ प्लस गांव की सूची में कौन सा राज्य है देश में पहले स्थान पर रहा है? यानी ओडीएफ खुले में शौच मुक्त के मामले में जो द्वितीय चरण हुआ था इसमें भारत का कौन सा जो राज्य है वो प्रथम स्थान पर रहा था? यानी स्वच्छ भारत मिशन सेकंड जो है उसमें आपके सामने ऑप्शन है तेलंगाना, हरियाणा, राजस्थान और गुजरात। और अगर हम कहें तो इसका सही जो उत्तर होगा वो होगा तेलंगाना। यानी भारत का तेलंगाना राज्य जो है वो पहला गांव में यानी ग्रामीण क्षेत्र में खुले में शौच मुक्त जो हुआ है वो कौन सा हुआ है? तेलंगाना हुआ है। हरियाणा, अभी हम कहते हैं युवा खेल जो है वो कहाँ पे आयोजित हुए? हरियाणा के सोनीपत में आयोजित हुए। राजस्थान, राजस्थान जो है वो क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य, जहां पे भारत की कुल जनसंख्या का 5.67% लोग क्या करते हैं, निवास करते हैं। भारत और पाकिस्तान के मध्य सर्वाधिक अंतर्राष्ट्रीय सीमा रखने वाला राज्य भी कौन सा है? राजस्थान। और अगर हम बात करें गुजरात की, और गुजरात जो है इसकी जो विशेषता है वो ये है कि वर्तमान में भारत का सबसे ज्यादा विकसित होने वाला जो राज्य है वो कौन सा है? गुजरात है। दूसरी, यहाँ पे कच्छ का रन है, और ये जो कच्छ का रन है ये आर्द्र भूमि, आर्द्र भूमि और उष्णकटिबंधीय जो घास के मैदान है, इन दोनों की जो पारिस्थितिकी विशेषता है वो कौन सा राज्य रखता है? गुजरात। उससे भी इंपॉर्टेंट है कि गुजरात जो है वो भारत में सर्वाधिक लंबी तटीय सीमा रखने वाला जो राज्य है वो कौन सा है? गुजरात है। यानी गुजरात भारत की मुख्य भूमि की जो तटीय सीमा की लंबाई है वो है इकसठ सौ किलोमीटर। कितने किलोमीटर है? इकसठ सौ किलोमीटर। ये देखिए इकसठ सौ किलोमीटर, और इकसठ सौ किलोमीटर में सर्वाधिक लंबी तटीय सीमा गुजरात की। नंबर दो पर आंध्र प्रदेश है, नंबर तीन पर तमिलनाडु है, नंबर चार पे महाराष्ट्र है। मुख्य भूमि की बात करते हैं तो भारत में सर्वाधिक लंबी तटीय सीमा रखने वाले जो राज्य हैं, पहले नंबर पर गुजरात है, दूसरे नंबर पर हम बात करते हैं आंध्र प्रदेश है, तीसरे नंबर पर तमिलनाडु है, चौथे नंबर पर महाराष्ट्र है। और आप सबको पता है कि खंबात की खाड़ी में चोखा तट जो है, जहां पे चोखा तट जहां पे भारत का सबसे ऊंचा जो है वो क्या आता है? ज्वार आता है। अगर विश्व के संदर्भ में बात करें कि विश्व में सबसे ऊंचा जो ज्वार है वो कहां पे आता है, तो हम कहते हैं फंडी की खाड़ी। कौन सी खाड़ी है? फंडी की खाड़ी। फंडी की खाड़ी न्यू फाउंडलैंड द्वीप पर है, कनाडा, जहां पे विश्व का सबसे ऊंचा क्या आता है? ज्वार आता है। तो ये जो है ये हमारे करंट जीके के महत्वपूर्ण प्रश्न। मैं आशा करता हूं कि ये पंद्रह से बीस मिनट की जो क्लास होती है दोस्तों, ये आपका जीवन बदल सकते हैं। तो इसलिए आप लोगों से अनुरोध है कि इस क्लास को आप अधिक से अधिक सुनने का कष्ट करें। आप अधिक से अधिक अपने जो कंपटीशन तैयारी करने वाले जो दोस्त हैं उनके साथ शेयर करें, ताकि इस क्लास का फायदा आपको, आपके दोस्तों को व आपके आसपास का जो समाज है उसको हो सके। तो आज की क्लास में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।